जय हिंद, वंदे मातरम। मेरा नाम अभय कुमार है और आप ab janta bolegi News देख रहे हैं। पिछले कुछ दिनों में बिहार में हत्याओं का ग्राफ जो बढ़ा है, उसका कारण कहीं ना कहीं सरकार की गलत नीतियाँ हैं, बिहार सरकार की गलत नीतियाँ। अब हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं आपको बताते हैं, इस वीडियो में बने रहिएगा। अभी मैं बात कर रहा हूँ एकमा विधानसभा क्षेत्र से लेकर के महाराजगंज विधानसभा क्षेत्र तक। पिछले एक महीने में सिर्फ 10 किलोमीटर के एरिया में, जबकि हम लोग सीवान और छपरा ज़िले के बॉर्डर पे हैं, तो इस 10 किलोमीटर के एरिया में 10 से ज़्यादा हत्याएं हो चुकी हैं। 4-5 हत्याओं को मैंने कवर भी किया है। यहाँ पर आसपास ही बहुत सारी घटनाएं हो रही हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि घटनाएं बहुत ज़्यादा हो रही हैं। पुलिस प्रशासन का खौफ 1% भी किसी अपराधी के बीच नहीं रहा, जिसका नतीजा है कि अपराधी आराम से अपराध करके फरार हो जाते हैं। पुलिस पहुंचती है, छानबीन भी करती है, लेकिन वह सिर्फ औपचारिकताएं हैं। कोई अपराधी नहीं पकड़ा जा रहा है। घटनाएं हो रही हैं, घटनाएं पहले भी होती थी लेकिन इतनी नहीं होती थी, और घटनाएं होती थी उसके बाद अपराधी पकड़े जाते थे। लेकिन आज वह समय आ गया है कि कोई अपराधी पकड़ा नहीं जा रहा है, जिसका नतीजा है कि अपराध का ग्राफ ज़्यादा बढ़ेगा, क्योंकि अपराधियों के अंदर पुलिस प्रशासन का खौफ ही नहीं है कि वो तो उनको पता है कि हम पकड़ाएंगे नहीं तो घटनाएं होंगी। जब पुलिस प्रशासन का खौफ होगा तब जाके घटनाएं कम होंगी। प्रशासन का खौफ ही नहीं है, 0%, 1% भी खौफ नहीं है, घटनाएं बढ़ेंगी और बढ़ रही हैं। अब यहाँ पर सौलिया राय हत्याकांड में देख लीजिए, एक आरोपी अभी तक गिरफ्तार नहीं हुआ, पता ही नहीं चला कौन मारा था। हालांकि एक बेगुनाह आदमी पकड़ाया था, वो छूट चुका है अब। तो बेगुनाह आदमी को पुलिस पकड़ के ले जाती है, लेकिन जो कातिल असली है वो पकड़ा नहीं जा रहा है यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर एक यही छपरा ज़िले के जनताबाजार क्षेत्र में ही एक महिला की जान से मारकर कुछ लोगों ने हत्या कर दी, उसमें भी एक आदमी गिरफ्तार नहीं हुआ। इसके बाद यहाँ पर एक सीवान ज़िले में पड़ता है खानपुरा गांव, वहाँ पर एक हत्या हो गई, वो उसमें भी कोई गिरफ्तार नहीं हुआ अभी तक। कल गोली चली वहाँ बसही में, प्रमुख हैं जो कि अभी वर्तमान में लहलादपुर प्रखंड के, उनके दुकान पे गोली चल जाती है, हालांकि शायद उसमें किसी का मौत नहीं हुई। इसके बाद यहाँ पर महाराजगंज में कल एक दर्जी की गोली मारकर हत्या कर दी गई, रेड एंड टेलर के भाई हैं, दुकान का उद्घाटन हुआ था, वो वीडियो आपको चला दे रहे हैं आप।
आई बा अमित के मार देला लोग गोली। आई हो दादा।
तो कहीं ना कहीं इसके अलावा बहुत सारी घटनाएं, परसा में अभी एक हत्या हो गया था, एक दिन पहले लापता हुआ और दूसरे दिन लाश मिलती है, कोई गिरफ्तार नहीं हुआ, लेकिन ना ही किसी को सज़ा हो रही है। तो कहीं ना कहीं यह घटनाएं बढ़ रही हैं। इसका सीधे तौर पर यह मतलब है कि पुलिस का खौफ और पुलिस प्रशासन का खौफ अपराधियों के बीच नहीं रहा। छोटी मोटी बातों पर भी गोली चल जाती है बिहार में। पहले यूपी बदनाम था गोली चलने के लिए, बंदूक चलने के लिए, हत्याओं के लिए, लेकिन अब कहीं ना कहीं यूपी से ज़्यादा घटनाएं बिहार में हो रही हैं और इसका कहीं ना कहीं सरकार जिम्मेदार है, पुलिस प्रशासन जिम्मेदार है, सरकार की गलत नीतियाँ जिम्मेवार है। सरकार कोई भी कड़ा एक्शन नहीं ले रही है, सिर्फ और सिर्फ सरकार को दारू खोजने में मतलब है। दारू बंद करवा दीजिए, कोई फ़ायदा नहीं है आपके दारू बंद करवाने का। दारू बंद आपने क्यों कराया था? ताकि अपराध की घटनाएं कम हो, लेकिन दारू बंद करवाने के बाद दारू सबसे ज़्यादा बिक भी रहा है, कोई आपका कानून सही से नहीं चल पा रहा है यहाँ बिहार में, और हत्याएँ तो बहुत ज़्यादा हो रही है। बस यही कहूँगा कि कम से कम पुलिस प्रशासन को इस बातों पर गौर करनी चाहिए और कहीं ना कहीं सख्ती से अपराधियों को खोजने में समय बिताना चाहिए, न कि दारू खोजने में। जो ग्राफ बढ़ा है उसको ध्यान दिया जाए। पता नहीं कितने बेगुनाह इस दौर में अपनी ज़िंदगी से हाथ खो बैठ रहे हैं। बस मुख्यमंत्री जी एक बार ध्यान दीजिए इन सब बातों पे। बहुत सालों से आपको लोग चुनते आ रहे हैं, मुख्यमंत्री हैं आप, इसके बावजूद जब यह स्थिति होंगी तो सवाल तो उठेंगे। जय हिंद।